हेलो एवरीवन, हमने Equations Of Motion के बारे में तो पहले बात की है। आपको पता है कि हमने प्रीवियस चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट इक्वेशंस के बारे में पढ़ा था जो कि थी Equations Of Motion. अब उन Equations Of Motion का इस चैप्टर में क्या काम है, तो इस चैप्टर में भी हमने एक तरह का मोशन पढ़ा है, एक तरह का एक्सेलरेशन पढ़ा है। अब कौन सा है, तो ये तो आपको प्रीवियस वीडियो में उसकी, अ, प्रीवियस वीडियो से याद ही होगा कि हमने एक एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity पढ़ा है। और वो कौन सी कंडीशन में था, तो जब कोई ऑब्जेक्ट वर्टिकल मोशन में है तब वो कंडीशन हो रही थी। अब क्या उसके लिए आपकी इक्वेशन चेंज हो जाएगी मोशन की? तो बिल्कुल हो जानी चाहिए। क्यों हो जानी चाहिए? तो हमारा जो हमने, अ, मोशन पढ़ा था वो हमने हॉरिजॉन्टल मोशन के बारे में पढ़ा था। जब हमने Equation Of Motion को फाइंड आउट किया था तो हमने वो हॉरिजॉन्टल मोशन के रेस्पेक्ट में फाइंड आउट की थी। अब हमें वर्टिकल मोशन के रेस्पेक्ट में इक्वेशंस को फाइंड आउट करना है। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. देखो, आपको ये तो बहुत अच्छे से पता है कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट, यानी अगर हम बात करें एक कार की, सपोज मैं एक कार की बात करती हूँ, ठीक है, हमारे पास है एक कार। अब ये जो कार है, ठीक है, हम एक ड्रॉ कर देते हैं, एक सुंदर सी कार को ड्रॉ कर देते हैं, फाइन। अब ये जो कार है ये क्या कर रही है, ये मोशन कर रही है। कैसे? तो भाई इसके अंदर एक ड्राइवर बैठा है जो क्या करवा रहा है, इसको एक्सेलरेट कर रहा है, एक्सेलरेट कर रहा है, तो इसकी मोशन हो रहा है। तो अब ये कार यहाँ से यहाँ पर आ जाती है। थोड़े टाइम के बाद में अगर हम देखेंगे तो कार जो है मूव कर रही है, यहाँ से यहाँ आ गई। हमने इसके अंदर कौन कौन सी क्वांटिटीज ली थी, फिजिकल क्वांटिटीज थी, कौन कौन सी थी? फर्स्ट हमारा था यू। यू का मतलब क्या था? इनिशियल वेलोसिटी थी। यू का मतलब था हमारी इनिशियल वेलोसिटी कि जब कोई ऑब्जेक्ट, जब हम उसको ऑब्जर्व करना स्टार्ट करते हैं उस टाइम पे उसकी वेलोसिटी क्या है। अब initial velocity can be zero also, initial, uh, initial velocity can be a number also, कोई भी मैग्नीट्यूड हो सकता है इसका। मतलब अगर मैं बात करूँ कि ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो कार है, ये रेस्ट में थी, तो रेस्ट में थी इसका मतलब क्या हुआ, जो यू होगा वो जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर मैं इसको ऑब्जर्व कर रही हूँ जिस टाइम पे, उस टाइम पे इसकी वेलोसिटी जो है वो 10 मीटर पर सेकेंड या 20 मीटर पर सेकेंड के आसपास है, इसका मतलब वो क्या हो जाएगी, उसकी इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी। अब जब हमने कार को कहा यहाँ से वो यहाँ तक आ चुकी है, अब ये हमारी जो कार है वो यहाँ से यहाँ आ गई। अब यहाँ पर आने के बाद इसकी वेलोसिटी कितनी है, तो वो क्या होती है, हमारी फाइनल वेलोसिटी होती है, मतलब u, it is final velocity. और क्या फिजिकल क्वांटिटी थी, तो भाई इनिशियल वेलोसिटी से फाइनल वेलोसिटी तक आने में कोई टाइम पीरियड तो होगा ना, ऐसा तो नहीं है ना कि एक विद इन अ सेकेंड और विद इन फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड ही आ चुकी है, बिल्कुल नहीं, कोई ना कोई टाइम तो लगा ही होगा। तो उस टाइम को हम बोल सकते हैं it, uh, it may be, uh, 5 second, 10 second, 2 second, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा आपका कि कौन से टाइम पीरियड के अंदर ये जो वेलोसिटी है वो चेंज हुई है। और क्या फिजिकल क्वांटिटी थी, तो और थी हमारी कुछ डिस्टेंस भी तो इसने ट्रैवल की होगी ना। इनिशियल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी एक पर्टिकुलर टाइम के बाद चेंज हो रही है, तो क्या इस ऑब्जेक्ट ने कोई डिस्टेंस ट्रैवल नहीं की? हमने कहा कि ये जो कार है ये यहाँ से वहाँ पे चली गई है, दैट मीन्स कि इसकी एक पर्टिकुलर कोई ना कोई इसने डिस्टेंस ट्रैवल की होगी। उस डिस्टेंस को हम क्या कह देते हैं, एस, दैट इज डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस, ठीक है। चलो और क्या होता है, और था हमारा एक्सेलरेशन।
Acceleration can be negative also, acceleration can be positive also, acceleration can be zero also. अगर वेलोसिटी में जो चेंज हो रहा है, अब वेलोसिटी में चेंजेस तो है ही, एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है, v minus u divided by t। That means कि जो वेलोसिटी में चेंज हो रहा है उसकी रेट को हम कहते हैं एक्सेलरेशन। तो ये सारी फिजिकल क्वांटिटीज हमने Equations of Motion में यूज की थी। फाइन, I hope कि ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी है एंड I hope कि आपको याद भी है ऑलरेडी सारी। चलो अब हम आते हैं हमारे वर्टिकल मोशन पे। ये तो था हमारा हॉरिजॉन्टल मोशन। जब हमने इन सारी चीज़ों की बात की थी उस टाइम पे हमारे पास कुछ इक्वेशंस थी, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशंस थी वो, जिससे हमने कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व किए थे और उसके बाद हमारे लिए वो बहुत ईजी हो गया था कि लाइक ठीक है ना, v को फाइंड आउट करना है, u को करना है, t को करना है, that is okay. अब अगर मैं आपको बोल रही हूँ कि मैं बात कर रही हूँ वर्टिकल मोशन की, वर्टिकल मोशन का मतलब क्या होता है? वर्टिकल मोशन का मतलब है कि एक ऑब्जेक्ट ऐसा हो, एक ऑब्जेक्ट ऐसा हो जो इस डायरेक्शन में मूव करे। इस डायरेक्शन में मूव करने का क्या मतलब हुआ, या तो वो यहाँ से यहाँ पे आ जाए या वो यहाँ से यहाँ चला जाए। इस डायरेक्शन में मूवमेंट करने का क्या मतलब होता है? इस डायरेक्शन में मूवमेंट करने का मतलब है कि ये कौन सा मोशन है, वर्टिकल मोशन है। अब उस वर्टिकल मोशन में भी अगर मुझे ये पता करना है कि भी मेरा जो Equations of Motion है वो किस तरह से इसमें काम आएगी, कैसे मैं इसमें डिस्टेंस को फाइंड आउट करूंगी, कैसे मैं अदर चीज़ों को फाइंड आउट कर रही हूँ, तो इस इस मोशन को हम क्या कहते हैं, इस मोशन को हम कहते हैं फ्री फॉल। इस मोशन को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं फ्री फॉल। मतलब इस मोशन को कहते हैं ऊपर से जब भी कोई ऑब्जेक्ट नीचे गिरता है उसे हम कहते हैं फ्री फॉल। और ये फ्री फॉल जो है, हमने जब प्रीवियसली Equations of Motion की बात की थी उस टाइम पे मोशन कौन सा था, यूनिफॉर्म मोशन था। देखो यूनिफॉर्म मोशन था तो फ्री फॉल में भी क्या होगा, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन होगा। फ्री फॉल में भी क्या हो रहा है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो रहा है। फाइन, अब इसके लिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट इक्वेशंस है उनको देखना है। अब वो इक्वेशंस क्या है तो देखो, जब हम बात करते हैं हमारे हॉरिजॉन्टल मोशन की, जब हम बात कर रहे हैं आपके हॉरिजॉन्टल मोशन की, ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल मोशन की इक्वेशंस क्या थी? हॉरिजॉन्टल मोशन की इक्वेशंस में जो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन था वो थी v is equals to u plus a t। Second equation of motion क्या थी? सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन थी u t plus half a t square. Third equation of motion कौन सी है? थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है v square is equals to u square plus two a s। ये तो आपको अच्छे से याद ही होगी। अब आ जाइए हमारे कौन से मोशन की बात करें हम, अब हम बात करते हैं हमारे वर्टिकल मोशन की। हमने जब हॉरिजॉन्टल मोशन की बात की थी तब तो ये सारे थे। वर्टिकल मोशन की अगर मैं बात करूं तो वर्टिकल मोशन में सबसे पहली चीज समझने लायक जो है वो है कि आपके इसमें कौन सी फिजिकल क्वांटिटी जो है वो चेंज हो जाएगी। अब वर्टिकल हॉरिजॉन्टल मोशन से अगर हम वर्टिकल की बात करेंगे तो डेफिनेट सी बात है कोई ना कोई फिजिकल क्वांटिटी उसमें चेंज होनी चाहिए। अगर वो क्वांटिटी चेंज नहीं होगी तो हम Equations of Motion को क्यों चेंज कर रहे हैं? अगर ये सिमिलर रह सकता है तो हम चेंज क्यों ही करें? लेकिन यहाँ पर क्या होगा, कुछ चेंजेस होंगे। कैसे होंगे और किस में होंगे चेंजेस? तो यहाँ सबसे पहले चेंज होगा ए में, जो एक्सेलरेशन है उसमें चेंज हो जाएगा बिकॉज वो हो जाएगा जी। क्यों हो जाएगा? जब हम बात करते हैं फ्री फॉल की या जब हम बात करते हैं वर्टिकल मोशन की, तब एक्सेलरेशन जो होता है वो ड्यू टू ग्रेविटी लगता है। यहाँ पर एक्सेलरेशन नॉर्मल एक्सेलरेशन नहीं होगा, यहाँ होगा acceleration due to gravity. That is why A की जगह हम क्या रिप्लेस कर देंगे, जी रिप्लेस कर देंगे। एंड इसकी वैल्यू आई होप कि सबको पता है, it is 9.8 metre पर सेकेंड। और कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए हम कभी-कभी इसको 10 भी कंसीडर करते हैं। नाउ अब इस जी की वैल्यू, लाइक एक्सेलरेशन जो होता है, एक्सेलरेशन की वैल्यू जो होती है वो पॉजिटिव और नेगेटिव भी हो सकती है, फाइन, जीरो भी होती है। क्या जी में भी ऐसा ही है कि जो एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, क्या वो भी पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो हो सकता है? देख लेते हैं। देखो एक्सेलरेशन हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव कब होता है? एक्सेलरेशन ये पॉजिटिव होता है जब v की वैल्यू u से ग्रेटर होती है, दैट मीन्स कि जो, जो वेलोसिटी है वो कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रही है। अगर वेलोसिटी इंक्रीज हो रही होती है तब तो हमारा क्या होगा, वेलोसिटी अगर इंक्रीज होगी इसका मतलब है कि जो एक्सेलरेशन होगा वो कैसा होगा, वो पॉजिटिव होगा। लेकिन अगर वेलोसिटी डिक्रीज हो जाती है, अगर हमारी वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है, दैट मीन्स कि जो एक्सेलरेशन होता है वो नेगेटिव आता है। आई होप कि ये चीज़ आपको पता है कि जब हमने कार की बात की थी तो कार की जब स्पीड जो है बढ़ रही है, कार की जब वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, दैट मीन्स कि ये जो एक्सेलरेशन है वो कौन सा है, पॉजिटिव एक्सेलरेशन है। लेकिन जब हमने बात की थी ब्रेक्स लगाने के टाइम की, जब कार जो है ब्रेक लगा देती है तो ब्रेक लगाते ही क्या होता है, वेलोसिटी डिक्रीज होती है। ब्रेक लगाते ही क्या होगा, वेलोसिटी जो है वो डिक्रीज हो जाएगी। और वेलोसिटी के डिक्रीज होने की वजह से क्या हो रहा था, अगर कोई कार जो है वो मोशन में है तो वो लास्ट में क्या हो जाएगी, उसकी फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। इसका मतलब कार जो है वो रुक चुकी है, वेलोसिटी धीरे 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 कम हो रही थी। और इस प्रोसेस को हम कहते हैं रिटार्डेशन। इस प्रोसेस को हम क्या कहते थे, हम उसको कहते थे रिटार्डेशन और रिटार्डेशन, और हम उसको कहते थे डिसेलरेशन। अब ये डिसेलरेशन का मतलब क्या था, तो डिसेलरेशन का मतलब था कि वेलोसिटी यहाँ पर डिक्रीज हो रही है। उस टाइम पे हम जो एक्सेलरेशन ले रहे थे वो हम कैसा ले रहे थे, नेगेटिव ले रहे थे। सिंपल है, वेलोसिटी इंक्रीज होगी तो एक्सेलरेशन भी क्या होगा, पॉजिटिव में आएगा। अगर वेलोसिटी डिक्रीज हो जाएगी दैट मीन्स कि एक्सेलरेशन भी कैसा होगा, नेगेटिव होगा। और जब इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी सेम है, दैट मीन्स कि जो ऑब्जेक्ट है वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तब हमारा जो एक्सेलरेशन होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की। जो हमारा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, ये पॉजिटिव कब होगा और ये नेगेटिव कब होगा। अब अगर मैं आपको कहूँ कि कोई एक ऑब्जेक्ट है जो यहाँ है, अभी एक ऑब्जेक्ट है वो यहाँ है, लेकिन उसको हमने क्या किया, छोड़ा है ताकि वो नीचे की तरफ मूव कर जाए, तो अब वो कैसा हो गया, वो फ्री फॉल में आ गया। जैसे ही वो फ्री फॉल में आया है, देखो यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, जीरो थी, बट जैसे जैसे कोई ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ आता जाता है वैसे वैसे क्या होता है, उसका उसके ऊपर जो Gravitation फोर्स लगता है वो बढ़ जाता है, इंक्रीज होता है। एज I told you कि जब आप डिस्टेंस को कम करते हो तो फोर्स इंक्रीज होता है, लेकिन डिस्टेंस को बढ़ा देते हैं तो फोर्स डिक्रीज होता है। तो जैसे जैसे ये अर्थ के कांटेक्ट में आने की कोशिश कर रहा है, अर्थ के पास में आते जा रहा है, वैसे वैसे क्या होगा कि इसकी जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी, ये बहुत जल्दी पास में आएगा, इसके ऊपर फोर्स ज़्यादा लगेगा, that is why. तो इसकी वेलोसिटी कंटिन्यूअसली क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। यहाँ इनिशियल वेलोसिटी क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है जीरो। क्यों है इनिशियल वेलोसिटी जीरो? Because उसको हमने रेस्ट कंडीशन में छोड़ा था। यहाँ तो ये नीचे आते आते क्या हो गया, इसकी फाइनल वेलोसिटी कुछ ना कुछ हो चुकी है, कुछ भी हो सकती है फाइनल वेलोसिटी, लेकिन कोई ना कोई इसका मैग्नीट्यूड जरूर है। तो वेलोसिटी यहाँ पर क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, ठीक है। मैं मान के चलती हूँ, मैं लेट लेट से कि जो v है वो फाइव मीटर पर सेकेंड है, let say v is five metre per second. जब लास्ट जब वो सरफेस पे आ जाता है ना अर्थ पे, तब जो वेलोसिटी वो कितनी थी, फाइव मीटर पर सेकेंड थी। That means कि u से v अगर हम जाएंगे तो क्या होगा, v increase हो गया, वेलोसिटी इंक्रीज हो चुकी है। और अगर वेलोसिटी इंक्रीज हुई है that means कि जो एक्सेलरेशन होगा वो कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। जैसे ही वेलोसिटी इंक्रीज हो जाती है तो एक्सेलरेशन कैसा आ जाता है, पॉजिटिव आता है। That is why यहाँ पर g जो होगा वो कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। अब अगर मैं आपको बोलूँ कि एक ऑब्जेक्ट है मेरे पास में जो यहाँ है, मैंने क्या किया उसको यहाँ से ऊपर की तरफ फेंका है। ऊपर जब मैंने इसको फेंका तो मेरी जो वेलोसिटी थी, मैंने इसको थ्री मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से फेंका, थ्री मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से मैंने इसको ऊपर फेंका, तो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक वो जाएगा, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस ट्रेवल करके वापस से नीचे आ जाएगा वो। जैसे जैसे वो ऊपर जाता है ऑब्जेक्ट, वैसे वैसे क्या होता है, उसके ऊपर नीचे क्या लग रहा है, एक ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है जो इसकी वेलोसिटी को कम करने की कोशिश कर रहा है। तो कंटिन्यूअसली इसकी वेलोसिटी क्या हो रही है, कम हो रही है, और एक पॉइंट पॉइंट पे जाकर क्या हो जाएगा, इसकी वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। तो यहाँ पर जो u है, यहाँ पर है u, initial velocity क्या है, थ्री मीटर पर सेकेंड है, यहाँ फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो मीटर पर सेकेंड, because एक पर्टिकुलर पॉइंट पर जाकर क्या होगा, वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। पहले वेलोसिटी कुछ और थी, ऊपर गए तो क्या हो गया, वेलोसिटी हो गई है जीरो। तो सेंटर में क्या हो रहा है, वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है। और जब हम डिक्रीज डिक्रीज की बात करते हैं तो क्या होता है, रिटार्डेशन होता है वहां पर। That means acceleration due to gravity जो है वो कैसा आएगा, नेगेटिव में आएगा।
आई होप कि ये चीज क्लियर है। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि जब हम न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे तो हमें पता होना चाहिए कि कौन सी फिजिकल क्वांटिटी का साइन कौन सा होने वाला है, अदरवाइज हमारे आंसर गलत होने वाले हैं। सो आई होप कि अब आपको क्लियर है कि हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को कब पॉजिटिव लेंगे और कब नेगेटिव लेंगे। फाइन, चलिए अब एक और चीज जो कि इन मोशन ऑफ इक्वेशंस में चेंज होने वाली है, कौन सी है वो चीज? क्या इनिशियल वेलोसिटी चेंज होगी? बिल्कुल नहीं। फाइनल वेलोसिटी सिमिलर ही तो रहेगी। टाइम पीरियड चेंज होगा क्या? बिल्कुल नहीं ना, टाइम तो टाइम ही रहता है। और तो क्या चेंज हो सकता है? तो चेंज होगा एस। एस का मतलब क्या होता है? डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। इसकी जगह पर हम क्या लिख देंगे? एच लिख देंगे। एच मीन्स क्या हो जाएगा? हाइट। जब हम हॉरिजॉन्टल मोशन की बात करते हैं तो जो ट्रैवल एरिया होता है उसको हम क्या कहते हैं? डिस्टेंस है। लेकिन जब हम बात करेंगे फ्री फॉल की या वर्टिकल मोशन की, तब जो डिस्टेंस ट्रैवल होगी उसे हम क्या कहेंगे? हाइट कहेंगे कि कितनी हाइट उसने ट्रैवल की है। आई होप कि इतनी चीज आपको क्लियर हो गई है। चलिए now come to the equation of motion. Equation of motion की जो फर्स्ट इक्वेशन होगी, फर्स्ट इक्वेशन देखो क्या है हमारे पास में। फर्स्ट इक्वेशन हमारी होती है, ओके, मैं इसको फिर से लिख देती हूँ। फर्स्ट इक्वेशन है v is equals to u plus a t, and as I told you कि हमें क्या करना है, a को चेंज करना है। तो ये देखो ये हमारा हो जाएगा vertical motion. Now vertical motion की जो फर्स्ट इक्वेशन होगी, फर्स्ट इक्वेशन जो होगी उसमें हम क्या कहेंगे, ये है हमारी v is equals to u plus a की जगह हम क्या रिप्लेस कर दें, g को रिप्लेस कर देते हैं g t। But if we are talking about only free fall, एक बार हम अभी जो बात कर रहे हैं हम सिर्फ किसकी बात कर रहे हैं, फ्री फॉल की बात कर रहे हैं। तो जो वर्टिकल मोशन होगा उसके अंदर हम किसकी बात करेंगे, फ्री फॉल की बात करेंगे। फ्री फॉल में क्या होता है, फ्री फॉल में u is equals to zero. क्यों होता है u is equals to zero? Because free fall का मतलब क्या हुआ, ऑब्जेक्ट इस पर्टिकुलर प्लेस पे था, ठीक है, इस पॉइंट पे था। मैंने क्या किया, यहाँ से उस ऑब्जेक्ट को गिराया तो यहाँ पर उसकी वेलोसिटी कितनी थी, जीरो। उसके बाद कोई ना कोई वेलोसिटी उसकी जरूर हो जाएगी, वो इंक्रीज होगी। लेकिन जब हम इनिशियल वेलोसिटी की बात करेंगे तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या है, वेलोसिटी जीरो है। दैट मीन्स कि u क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं जीरो से, तो हमारी जो Equations of Motion आएगी वो कौन सी आएगी, वो आएगी v is equals to g t। Fine, ये आ गई हमारी first equation of motion. Now come to the second, that is s is equals to u t plus half a t square. फिर हम इनको रिप्लेस कर देते हैं, फिर रिप्लेस करेंगे तो s की जगह क्या हो जाएगा, h, is equals to u की जगह तो है जीरो, तो क्या ये पूरा जीरो नहीं हो जाएगा? U T, u multiply by t है, u की वैल्यू अगर मैं बोल रही हूँ जीरो मीटर पर सेकेंड है, that means कि यू टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। चलिए अब यहाँ से हम क्या रिप्लेस कर देंगे, हाफ, ए की जगह मैं रिप्लेस कर रही हूँ जी एंड टी स्क्वायर। तो सेकेंड Equation Of Motion क्या हो गई, h is equals to half g t square. Now come to the third equation of motion. Third क्या है, v square is equals to u square plus two a s. Again same चीज है, u क्या हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा। Now v square is equals to u square हो चुका है जीरो, इसको रिमूव कर देते हैं, टू ए की जगह मैं लिख देती हूँ जी और एस की जगह क्या हो जाएगा, एच। तो ये हो गई हमारी third equation of motion. I hope कि अब आपको Equation Of Motion में तो एटलीस्ट कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। देखो वर्टिकल मोशन की जब हम बात करते हैं तो हमें हमेशा याद रखना है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट फ्री फॉल में है, ऊपर से नीचे की तरफ गिर रहा है, that means कि यू हमेशा क्या रहेगा, जीरो रहेगा। सेकेंड थिंग, हमारा जो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity है that is जी, वो कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। क्यों आएगा, because velocity increase हो रही है। नेक्स्ट थिंग कि जो एस है, डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा या डिस्टेंस ट्रेवल कितना होगा, the height, उसने कितनी हाइट को ट्रेवल किया है, कितनी हाइट पे वो ऑब्जेक्ट था पहले, वो क्या होगा हमारा एच हो जाएगा, जिसको कि हम क्या कहते हैं, डिस्टेंस ट्रेवल कहते हैं। और ये सारे जो Equation Of Motion है इसमें आप ये भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं है कि ये गलत है, ये गलत नहीं है, लेकिन इसको इजी बनाने के लिए हमने क्या किया, यू को रिप्लेस कर दिया है पहले ही, because हमें पता है कि फ्री फॉल के टाइम पे जो वेलोसिटी होती है, इनिशियल वेलोसिटी, वो हमेशा जीरो होती है, इसीलिए हमने इनको क्या कर दिया है, सेपरेट कर दिया पहले से ही। और हमारी जो Equation Of Motion है वो कौन सी आई है, वो आई है आपकी first equation of motion is v is equals to g t, next is h is equals to half g t square, and the next is last one is v square is equals to two g h. I hope कि आपको इतनी चीज क्लियर हो गई है कि हमारी Equation Of Motion जो है वो क्या होती है। देखो, since the freely falling bodies fall with uniformly accelerated motion, the three equation, uh, equations of motion derived earlier for bodies under uniform acceleration can be applied to the motion of freely falling bodies. Uniform acceleration है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको कि यूनिफॉर्म मोशन की बात हम पहले भी कर रहे थे, अभी भी हम किसकी बात कर रहे हैं, यूनिफॉर्म मोशन की बात कर रहे हैं। बस हाँ, यहाँ पर हम फ्री फॉल की बात कर रहे हैं, यहाँ हम हॉरिजॉन्टल मोशन की बात कर रहे हैं। कोई कार या ट्रक की अगर मोशन की बात करेंगे that means कि ये इक्वेशन हम पहले से ही है जो हमारे पास यही लेने वाले हैं हम। लेकिन अगर मैं बात करूँ किसी ऐसे ऑब्जेक्ट की जो ऊपर से नीचे आ रहा है, स्काई डाइविंग के टाइम पे अगर हम, अ, ह्यूमन बींग्स की बात करें या कोई भी ऑब्जेक्ट मैंने ऊपर से लेकर नीचे गिरा दिया है, इसका मतलब हम ये इक्वेशंस को यूज करने वाले हैं। I hope कि आपको Equation Of Motion जो है सारे समझ में आ चुके होंगे। चलिए अब मैं आपको एग्जांपल्स बताती हूँ कि इसमें इसको आप किस तरह से यूज कर सकते हो। तो first question is, example is, what is the final velocity of the ball.
एक बॉल है, उसकी आपको क्या बतानी है, फाइनल वेलोसिटी बतानी है कि फाइनल वेलोसिटी इसकी क्या होने वाली है। If it is dropped from a certain height, इसको एक सर्टेन हाइट से फेंका गया, यानी कि एच हाइट से फेंका गया, and takes 10 second to reach the ground, 10 second इसने लिए हैं ग्राउंड पे पहुंचने में। The air resistance is not taken into account, air resistance को हम नहीं ले रहे हैं। एज आई टोल्ड यू कि जब फ्री फॉल की बात आती है तो हम एयर रेजिस्टेंस को नेग्लिजिबल मान लेते हैं, वो हमारे फिर किसी काम का नहीं होता है। और जी को हमें क्या लेना है, जी को हमें लेना है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेना है हमें जी को। एज आई टोल्ड यू कि जब हम कैलकुलेशन को ईजी बनाते हैं तो हम उसमें 10 भी कंसीडर कर सकते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को। अब ये क्वेश्चन आपको क्या बोल रहा है, इस क्वेश्चन ने ये कहा है कि आपके पास में है एक बॉल, आपने क्या किया है, इस बॉल को एक सर्टेन हाइट से नीचे गिराया है। तो हमने इस बॉल को यहाँ से नीचे गिराया है, हाइट कितनी है, एच है मेरी, यू कितना था हमारा, 0 मीटर पर सेकेंड था, बिकॉज यहाँ पर ये जो बॉडी है ये रेस्ट कंडीशन में थी, तो यू कितना आ गया हमारा, 0 मीटर पर सेकेंड हो चुका है। नाउ ये हाइट कितनी है, एच है, इसने टाइम कितना कंज्यूम किया है, तो टाइम इसने लिया है 10 सेकेंड नीचे पहुंचने में। तो फाइनल वेलोसिटी जो है वो हमें बतानी है। फाइनल वेलोसिटी को हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो हमारे पास 3 Equations Of Motion है। चलो आ जाओ फिर से एक बार Equation Of Motion पे। यहाँ पर कौन सी इक्वेशन थी, फर्स्ट थी हमारी v is equals to g t, second क्या थी हमारी, सेकेंड थी हमारी h is equals to, h is equals to half g t square, and जो थर्ड इक्वेशन है, थर्ड इक्वेशन क्या है हमारी, थर्ड इक्वेशन है v square is equals to two g h. अब इन तीनों Equation Of Motion में से हमने क्या कहा था कि जब हम फ्री फॉल की बात करेंगे, किसी ऑब्जेक्ट के गिरने की बात करेंगे, वर्टिकल मोशन की बात होगी, तो उस टाइम पे ये Equation Of Motion जो है वो यूज आएगी। अब वही सेम चीज है कि हमारे पास ये सारा गिवन पार्ट हमें लिखा हुआ है कि भाई ये, ये चीजें जो है हमें गिवन है। हमें पूछा क्या गया है, हमें पूछा गया है, अ, हमें पूछा गया है कि ये कितना टाइम ले, कितना जो इसकी वेलोसिटी है वो हो जाएगी, what is the final velocity, final velocity इसकी क्या होने वाली है, ये हमें पूछा गया है। फाइन, तो अब हमारे पास ये इक्वेशंस है, इसमें से हमें कौन सी इक्वेशन को अप्लाई करना है ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। फाइन, अब देखो जब हमें पूछा गया है फाइनल वेलोसिटी, तो फाइनल वेलोसिटी के लिए देखो हमारे पास दो फॉर्मूले हैं। इसमें तो हमारी फाइनल वेलोसिटी कहीं नजर नहीं आ रही है, तो ये तो हम अप्लाई कर नहीं सकते, पहले ही एलिमिनेट हो गया। अब बचे हमारे पास दो Equation Of Motion, जिसमें से यहाँ भी v है, यहाँ भी v है। इसमें एक बार चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर यहाँ देखो ये g है, g तो हमें गिवन है और कैलकुलेशन को इजी करने के लिए 10 गिवन है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लेकिन व्हाट अबाउट h, हाइट तो हमारे पास है ही नहीं, इसका मतलब ये फॉर्मूला भी क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। अब एक लास्ट फॉर्मूला बचता है v is equal to G T. V की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, g हमें गिवन है, t हमें गिवन, गिवन क्या, g तो हमें पता ही होता है और t भी हमें गिवन है। दैट मीन्स कि हम कौन सी Equation Of Motion का यूज करेंगे, the first equation of motion for free fall. चलिए तो अब हम यूज कर रहे हैं हमारी फर्स्ट इक्वेशन को, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हम यूज कर रहे हैं v is equals to G T. Fine, तो वेलोसिटी तो हमें फाइंड आउट करनी है, तो वेलोसिटी को तो हम ऐसे ही लिख देते हैं। G की वैल्यू देखो कितनी है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 9.8 हमें नहीं लेना है बिकॉज इसमें क्वेश्चन में गिवन है। टाइम कितना था, 10 सेकेंड था, तो जस्ट हमारा v कितना हो जाएगा, 100 सेकेंड। 100 सेकेंड टाइम लेता है, 100 second, sorry 100 metre per second, not second, 100 metre per second. इसका मतलब जो फाइनल वेलोसिटी होगी उस बॉल की जब वो ग्राउंड को टच कर जाएगी, वो वेलोसिटी कितनी होगी, 100 मीटर पर सेकेंड होने वाली है। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन क्लियर है, बहुत इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, सिर्फ हमें बस ये लिखना है गिवन पार्ट क्या है हमारा और उसके अलावा हमें क्या फाइंड आउट करना है। चलिए now come to the next example. Rohan dropped his ball. Again क्या है, रोहन ने क्या किया है, अपनी एक बॉल ली है, ठीक है। ये कौन है, ये हमारा है रोहन, ये है रोहन। इस रोहन ने क्या किया है, एक बॉल है इसके पास में, इस बॉल को ये क्या कर रहा है, ड्रॉप कर रहा है, इस बॉल को इसने गिरा दिया। ये हमारा है surface from a height of 5 metre. इसकी हाइट कितनी आ रही है, 5 मीटर इसकी हाइट है, मतलब जो डिस्टेंस कवर्ड हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 5 मीटर हो जाएगी। Now and then he ran down stairs. अब ये क्या करता है, डाउन स्टेयर्स जाता है। अब ये थोड़ा सा भाग के ना यहाँ तक आता है, ये भाग के अब ये यहाँ आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों आया है ये भी देख लेते हैं। He ran down stairs really fast to see if he can catch the ball. क्या वो बॉल को कैच कर पाएगा, इसके लिए यहाँ पर ही आया। मतलब इसने क्या किया, ऊपर था, ऊपर स्टेयर्स पे था, इसने वहां से एक बॉल फेंकी और फेंकती जल्दी से भाग के आया। भाग के क्यों आया कि भाई मैं बॉल को कैच करना चाहता हूँ। होगा नहीं ना, इसके पास कोई खेलने वाला कोई था नहीं, तो बेचारा क्या करेगा, घर के अंदर अकेला था, तो अकेला था तो ये क्या कर रहा है, ऊपर से बॉल फेंक रहा है, नीचे जाके कैच करने की कोशिश कर रहा है। तो अभी भी इसने यही किया। Now he takes 1 minute to reach the ground. इसको कितना टाइम लगा, इसने लिया 1 मिनट। 1 मिनट का मतलब कितना हो जाएगा, 60 सेकेंड्स। 60 सेकेंड्स इसने लिया, ठीक है, ये 5 मीटर है। चलिए now will he able to catch the ball, क्या वो बॉल को कैच कर पाएगा? Please note that the air friction is neglected. Air friction को हमने क्या कर दिया है, नेग्लेक्ट कर दिया है। अब हमें क्या करना है, हमें ये बताना है कि भाई ये जो बॉल है यहाँ से यहाँ तक आई है, बॉल को गिरा दिया नीचे, अब वो खुद जा रहा है नीचे की तरफ कि भाई मैं उसको पकड़ के लाऊंगा, बॉल को उठा के ले आऊंगा मैं बॉल को, लेकिन क्या वो उसको कैच कर पाएगा या ये नहीं कर, कर, कर पाएगा, ये हमको बताना है। देखो बॉल की इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, 0।
Zero metre per second. Final velocity हमें नहीं गिवन है। हमें ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, हमें ये क्वेश्चन बोल रहा है कि हमें क्या करना है, एक डिस्टेंस हमें दे दी, यहाँ से यहाँ तक आने में इस रोहन को लगा वन मिनट, लेकिन इस बॉल को कितना टाइम लगा यहाँ से यहाँ तक आने में। अगर हमें बॉल का टाइमिंग पता चल जाए तो आई होप कि हम बता देंगे कि ये कैच कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। भाई रोहन को टाइम लगा वन मिनट, ठीक है, यानी कि उसको लगे सिक्सटी सेकेंड्स। लेकिन अगर इस बॉल को थर्टी सेकेंड लगे होते या फोर्टी सेकेंड लगे होंगे, क्या ये बॉल को कैच कर पाएगा? बिल्कुल नहीं, बॉल तो इसके आने से पहले ही नीचे जमीन पे आ चुकी है। अब अगर मैं बोलूं कि बॉल को लगा वन मिनट ट्वेंटी सेकेंड्स, क्या अब ये बॉल को कैच कर पाएगा? बिल्कुल कर पाएगा। क्यों कर पाएगा? वन मिनट में तो ये पहुंच चुका है ना नीचे, जब ये वन मिनट में पहुंच चुका है नीचे तो ट्वेंटी सेकेंड्स है ना अभी बॉल को नीचे आने में, तब तक ये उसको कैच कर लेगा। इसका मतलब है कि हमें क्या करना है, इस बॉल के नीचे आने का टाइम पीरियड चेक करना है कि इस बॉल ने नीचे ग्राउंड तक आने में कितना टाइम लिया है। फाइन, चलो अब इससे पहले हम लिख देते हैं कि बॉल का हमें गिवन क्या क्या है। तो बॉल के लिए हमें गिवन है u is equals to zero metre per second. वैसे हम u को यूज नहीं करते हैं but still I am writing here. Now height given है h is equals to है फाइव मीटर, h कितना हो गया फाइव मीटर। हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है टाइम को कि हमारा टाइम कितना है, कितने सेकेंड्स या कितने मिनट इसने लिए हैं। चलिए, so again equation of motion कौन सी है हमारे पास, v is equals to g t, h is equals to half g t square and v square is equals to two g h. अब हमें फाइंड आउट करना है टाइम, क्या इसमें टाइम है? बिल्कुल नहीं, पहले इसको रिमूव कर दो। इन दो में टाइम है, लेकिन यहाँ पर देखो वेलोसिटी है, फाइनल वेलोसिटी हमारे पास है नहीं, तो ये भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। अब बचा ये, क्या हाइट है हमारे पास? बिल्कुल है। जी हमें पता ही है क्या होता है, जी हम क्या ले सकते हैं, टेन ले सकते हैं। टी स्क्वायर, टी तो हमें फाइंड आउट करना है ना, तो बिल्कुल हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। चलिए, तो हमारा देखो हाइट क्या हो जाएगा, हाइट हो जाएगी फाइव मीटर, तो एच इज इक्वल्स टू हम फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करेंगे, half G T square. Fine, चलिए ना एच की वैल्यू कितनी है, five metre is equals to half multiply by ten, और ये क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर आ जाएगा। अब इसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं, यहाँ पे कितना होगा, यहाँ पर हो जाएगा टू से कैंसिल, टू फाइव ज़ा टेन। चलिए नाउ ये आ गया five is equals to five T square. अब ये फाइव क्या हो जाएगा, नीचे ट्रांसपोज हो जाएगा, तो यहाँ हो गया five upon five is equals to T square, और ये फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, क्या बचा one is equals to T square. अगर मैं स्क्वायर को ट्रांसपोज करती हूँ, अगर मैं स्क्वायर को यहाँ से रिमूव करना चाहूँ तो क्या होगा, root one is equals to T. इसका मतलब क्या हो गया, टी में कितना लगेगा, वन।
वन मिनट लगेगा इसको। फाइन। अब अगर मैं बोल रही हूँ कि भाई इसको भी तो वन मिनट ही लगा है और इसको भी अगर वन मिनट लग रहा है, दैट मीन्स कि क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अब क्या होगा, ये दोनों अगर सिमिलर टाइम पे पहुंच रहे हैं, सिमिलर टाइम का मतलब हो जाएगा कि अब ये इस बॉल को नहीं पकड़ पाएगा। अगर ये बॉल को नहीं पकड़ पाएगा तो इसका मतलब इसको क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा और जल्दी आने की ज़रूरत है। रोहन को अगर बॉल को कैच करना है तो क्या करना पड़ेगा, उसको थोड़ा और जल्दी आने की कोशिश करनी पड़ेगी, अदरवाइज बॉल जो है रोहन के पहुंचने पहुंचने पर ही ग्राउंड पे पहुंच चुकी है। अगर बॉल ऊपर होती तो हम कैच करते हैं, नीचे आ जाती है तो हम कैच नहीं कर पाते उसको। दैट मीन्स कि जो रोहन है वो उसको कैच बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। फाइन, आई होप कि क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। चलिए now come to the next question. Next example है आपके लिए, ताकि उसके बाद आपको Equations of Motion में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। So find the height from which a toy is dropped. आपको वो हाइट बतानी है कहाँ से उस टॉय को गिराया गया है। भाई हमारे पास एक टॉय है, हम एक टेडी बियर बना लेते हैं, एक टेडी बियर है हमारे पास में, ठीक है, एक पर्सन ले लो, टेडी बियर ले लो, कुछ भी ले लो, टॉय है ये हमारे पास, एक डॉल है, ठीक है। इस टॉय को हमने क्या किया, एक हाइट से गिरा दिया। इस टॉय को हमने हाइट से गिरा दिया, ये क्या हमारा टॉय है, ये बॉय नहीं है, टॉय है, ठीक है। इसको हमने एक हाइट से गिराया, अब कौन सी हाइट से गिराया है वो आपको बताना है। हमने क्या किया, इसको एच हाइट से गिरा दिया, ठीक है। If it goes in free fall state, अगर ये फ्री फॉल स्टेट में है, then the final velocity achieved by the toy is 20 meter per second. Final जो वेलोसिटी है वो कितनी है, वो है 20 मीटर पर सेकेंड, मतलब ग्राउंड पे आते आते इसकी वेलोसिटी कितनी हो चुकी है, 20 मीटर पर सेकेंड हो चुकी है। यहाँ क्या है, यू के यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बाकी कुछ हमें गिवन नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो जो गिवन है उसके अकॉर्डिंग चेक कर लेते हैं क्या हमारे पास कोई फॉर्मूला है इसको सॉल्व करने के लिए। तो फाइनल वेलोसिटी हो गई हमारी 20 मीटर पर सेकेंड। एच हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सी हाइट से इसको गिराया गया है, और जी हमारा क्या होता है, या तो 9.8 ले सकते हैं या 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हम इसको कंसीडर कर सकते हैं। ना फॉर्मूले हमारे पास क्या होते हैं, फॉर्मूला फर्स्ट होता है हमारे पास v is equals to G T, h is equals to half G T square and v square is equals to two G H. Fine. अब आपको बहुत अच्छे से पता है कि हमें कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना है। देखो v square is equals to two G H, G हमें पता है, v हमको पता है, तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, ओनली हाइट फाइंड आउट करनी है। तो हम इसी फॉर्मूले को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बाकी में तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन हमें कहीं नजर नहीं आ रहा। चलो तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, हमारा फॉर्मूला होगा v square is equals to two G H. Fine. Now v square means twenty square is equals to two. G का मतलब क्या हो गया, 10 मल्टीप्लाई बाय हाइट। नाउ अब आ जाओ इसको सॉल्व कर लेते हैं। 20 multiply by 20 is equals to 20 h, यही आया, 10 मल्टीप्लाई बाय 2 इज 20, ठीक है। यहाँ चलो अब 20 को भी हम क्या करें, ट्रांसपोज कर देते हैं, तो ये 20 तो एज इट इज रह जाएंगे और ये एक जो 20 है ये आ जाएगा यहाँ पे नीचे, इज इक्वल्स टू आ गया एच। मैंने 20 को 20 से कैंसिल कर दिया तो मेरे पास क्या बचा, ये बचा है 20 मीटर। दैट मीन्स कि हाइट कितनी है, 20 मीटर हाइट है। हमने कितनी हाइट से इसको ड्रॉप किया है, 20 मीटर की हाइट से हमने इसको ड्रॉप किया है। फाइन, आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। और देखो कितना ईजी है, सिर्फ एक कोई ऐसी क्वांटिटी की वैल्यू हमें गिवन होती है तो हम बाकी आराम से बहुत ईजीली हम फाइंड आउट कर सकते हैं। चलिए आई होप कि आपको Equations of Motion क्लियर हो चुके होंगे और उसमें कोई भी डाउट नहीं होगा। Now in the next video we will deal with the next new topic. तब तक के लिए थैंक यू सो मच।